देखिए, आपने वीडियो पर क्लिक कर दिया है तो ये गारंटी मेरी है कि आप ये वीडियो अंत तक देखेंगे। इस टाइप से आपको ट्रिक देखने को मिलेगी। नोबेल प्राइज़ 2024 की घोषणा हो चुकी है, छह क्षेत्रों के सभी प्राप्तकर्ता ट्रिक सबसे पहले देख लेंगे, उसके बाद एमसीक्यू अपन लगाएंगे। पंद्रह एमसीक्यू के क्वेश्चंस रहेंगे, जिसमें क्वेश्चंस आपके नोबेल प्राइज़ क्यों दिया गया और किसे दिया गया है। और ट्रिक ऐसी रहेगी जिन्हें आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है। काफ़ी बार क्या होता है, ट्रिक भी कैंडिडेट याद करते हैं। अब ट्रिक को क्या याद करना, अपने आप दिमाग में वो हिट करेगी, ये गारंटी है। अब जैसे फिजिक्स का नोबेल प्राइज़ है, अब जिनका फिजिकल फिजिक्स आते ही दिमाग में ये आ जाना चाहिए कि ट्रिक किसकी है, भौतिकी फिजिक्स है, यानी जिनका फिजिकल अच्छा होगा वो फील्ड में छक्का लगा देगा। कैसे? फ्री हिट पर, फ्री हिट पर फील्ड में छक्का लगेगा। अब जैसे ही ये सवाल आएगा, यानी फिजिक्स का पूछा है, अच्छा फिजिक्स तो फिजिकल अच्छी है, तो जैसे ही ऑप्शन देखेंगे फील्ड हिट, यानी फ्री हिट पर छक्के की बात हो रही है, तो आपका फिजिक्स का नोबल इस टाइप से याद हो जाएगा, रटना नहीं है ट्रिक को। तो एक एक करके सभी की ट्रिक जानते हैं। नोबेल प्राइज़ की ट्रिक तो देख लेंगे, सक्सेस की ट्रिक बताऊं तो सफलता का एक ही शॉर्टकट है, प्रैक्टिस। जितनी हो सके प्रैक्टिस कीजिएगा, प्रीवियस ईयर के पेपर से मॉक टेस्ट लगाइएगा, गलतियों को सुधार कीजिएगा, टाइम मैनेजमेंट बेहतर कीजिएगा, वही आपका सिलेक्शन दिलाता है। पचास परसेंटेज आपकी तैयारी मॉक टेस्ट से, प्रैक्टिस से, सीबीटी एग्जाम से पहले जितनी अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाएगी आपकी रैंक आ जाएगी। कहाँ से करें practice? Test book pass pro join कर लेना। न्यू कैंडिडेट है, अभी तक टेस्ट बुक से या फिर अदर किसी भी प्लेटफॉर्म से मॉक टेस्ट नहीं लगा रहे तो आप बहुत पीछे हो। एक बार कुछ सिलेबस हो जाए तो मॉक टेस्ट स्टार्ट कर दो, वहाँ से देखो कहाँ कहाँ आप गलतियाँ कर रहे हो, समय रहे तो उसको सुधार करो। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेस्ट बुक पास प्रो कैसे ज्वाइन करना है, TTGK कूपन कोड वहाँ यूज़ करेंगे, अभी बारह प्रतिशत का डिस्काउंट मिल जाएगा। यहाँ पर ईयरली पास प्रो एक साल की वैलिडिटी में रेलवे ही, ऐसा नहीं केवल आप रेलवे एनटीपीसी के मॉक टेस्ट दे पाएंगे, नहीं एलपी के दे पाएंगे, SSC के जितने भी एग्जाम्स हैं उनके दे पाएंगे आप, एसएसजीडी के दे पाएंगे, आरपीएफ एसआई के दे पाएंगे, नहीं एक साल में जो भी एग्जाम है सारे एग्जाम्स के मॉक टेस्ट आपको मिल जाएंगे। TTGK के लिंक आपके कूपन कोड से बेहतरीन डिस्काउंट, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कैसे पास प्रो ज्वाइन करना देख लें। अब अपन छक्का लगाते हैं भाई फ्री हिट पर। पहला, अर्थशास्त्र में नोबेल प्राइज 2024 में किसे दिया गया? अर्थशास्त्र प्राप्तकर्ता ये हैं Daron Acemoglu, Simon Johnson, James Robinson, इन तीनों को दिया गया है इकोनॉमिक्स का नोबेल। किस हेतु दिया गया है? तो संस्थानों के गठन और उनके संपन्नता पर प्रभावों के अध्ययन के लिए। अर्थशास्त्र है तो इंस्टीट्यूट का गठन है और उनकी संपन्नता है, क्या प्रभाव पड़ रहा है। अब याद कैसे करना है प्राप्तकर्ता को? इकोनॉमिक्स आते ही दिमाग में आ जाना चाहिए, चाहिए आपका खर्चा, खर्चा इकोनॉमिक्स है, धन है, अर्थ है, ये सभी। तो अपने पुत्रों को बाप क्या कहता है, पिताजी क्या कहते हैं पुत्रों को, सन को, कि फिजूल खर्ची से डरना चाहिए। कोई भी हो फिजूल खर्ची नहीं करनी चाहिए कि सन बेटों आपको फिजूल खर्ची इससे बिल्कुल भागना है, डरना है।
ये आपको बर्बाद कर देगी। तो फिजूल खर्ची यहाँ से दिमाग में आएगा, अच्छा फिजूल खर्ची अर्थशास्त्र है तो खर्ची हो रहे हैं किनको, सन को, तो यहाँ पर दो सन आ रहे हैं, जॉनसन रॉबिन्सन, ठीक है। और डरना है तो डेरेन एस मोगलू, या फिर सेकंड ट्रिक है मोगली एंड सन कंपनी। आप देखते हो ना काफ़ी ऐसी शॉप्स प्रतिष्ठान हैं जिनके नाम Mowgli and son company, company है, कंपनी का मतलब इकोनॉमिक्स से जुड़ा हुआ है, तो Mowgli and son company, Mowgli यहाँ पर डेरेन एस मोगली और बाकी दोनों सन आ रहे हैं, ठीक है। तो ये आपका इकोनॉमिक्स का नोबल आ जाएगा। जैसे ही इकोनॉमिक्स का सवाल आएगा निम्नलिखित में से अर्थशास्त्र का नोबेल प्राइज 2024 में किसे दिया गया है, आप देखेंगे कि पुत्रों की सन की कंपनी है, दो सन है ना, सन सन, तो एंड सन कंपनी है, तो ये कंपनी अर्थशास्त्र का हो जाएगा। फिर मोगली है तो मोगली यहाँ पर ऐड कर देना। जो भी अच्छी ट्रिक लगे वो आप कमेंट सेक्शन में बताना। किस हेतु दिया गया है थोड़ा ध्यान से देख लेना, लास्ट में अपने एमसीक्यू रहेंगे ना उसमें किस हेतु वाले भी साथ में रहेंगे, तो इसको अभी थोड़ा ध्यान से देख लेना। सवाल है आपका साहित्य में नोबेल प्राइज 2024 किसे दिया गया? तो साहित्य में दिया गया है दक्षिण कोरियाई लेखक हान कांग को। आगे सवाल आएगा कि साहित्य में नोबेल प्राइज 2024 है किस देश के व्यक्ति को दिया गया है? दक्षिण कोरिया के, ठीक है। नाम इनका हान कांग है। किस हेतु दिया गया? उनके गहन काव्यात्मक गद्य के लिए, ऐतिहासिक आघातों को संबोधित करता, तो गहन काव्यात्मक गद्य के लिए दिया गया है। अब साहित्य में नोबेल प्राइज 2024 ट्रिक कैसे याद रखेंगे? व्यक्ति का नाम है हान कांग, तो साहित्य में जो लिखता है वो किंग है, वो किंग है, जिनकी लेखनी अच्छी है ना वो किंग है भाई। साहित्य के लिए हम किंग है, कौन? हम किंग है, हांग कांग, हांग कांग हम किंग है। तो साहित्य में सभी किंग रहो, अच्छा आपकी पकड़ होनी चाहिए साहित्य में। बाकी कंगना का साहित्य बेस्ट है। साहित्य किसका है? साहित्य है कंगना का, यानी कांग, हांग कांग, ठीक है। साहित्य के हम किंग है, बिल्कुल। साहित्य के जैसे ही सवाल आएगा आप कहेंगे साहित्य में तो अपन किंग है, हांग कांग, बिल्कुल एक ही नाम है, इजीली याद हो जाएगा। इसके लिए आई थिंक ट्रिक की भी जरूरत नहीं रहनी चाहिए। तो ये हो गया साहित्य का। बात करते हैं शांति का नोबेल प्राइज 2024 की प्राप्त करता है जापानी संगठन निहोन हिदानक्यो, निहोन हिदानक्यो। और आगे सवाल आएगा आपके शांति का नोबेल प्राइज 2024 किस हेतु दिया गया, किन्हें दिया गया? तो किन्हें दिया गया वो तो आपके निहोन हिदानक्यो, और किस देश के हैं ये जो संगठन है जापानी संगठन है। तो यहाँ से आपकी ट्रिक रहेगी, हम दान क्यों करते हैं? ताकि हमें शांति मिले। अब जैसे ही सवाल आएगा शांति का नोबेल प्राइज 2024 किन्हें दिया गया, तो शांति के लिए आपकी आत्मा कब शांति मिलेगी? जब दान पुण्य किया जाएगा, दान करेंगे। तो दान से यहाँ पर आपका हिदान, दान क्यों, क्यों करें दान? क्योंकि आपको शांति मिले, तो आपको दान, हिदान क्यों, निहोन हिदान क्यों, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जापान का, और जापान का किस देश का? जापानी संगठन है निहोन हिदान क्यों। तो यहाँ से आपका इजीली याद हो जाएगा। आपको बता दूं छह क्षेत्र में नोबेल प्राइज़ दिए जाते हैं। 1901 से इनकी शुरुआत हुई है नोबेल प्राइज़ की। उन छह क्षेत्रों में जो ये शांति का नोबेल प्राइज़ है ना, ये नॉर्वे में दिया जाता है और बाकी जितने भी क्षेत्र के नोबेल प्राइज़ है वो स्वीडन में दिए जाते हैं। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। अभी जो शांति का अपन देख रहे हैं ये नॉर्वे में दिया जाता है। अब सीधा ही अपन ने जंप कर दिया है, केमिकल में जंप कर दिया, रसायन में अपन ने जंप किया, क्योंकि इसका एक नाम जंपर भी है, जॉन एम जंपर को भी ये दिया गया है। रसायन विज्ञान में नोबेल प्राइज 2024 की बात करें तो ये दिया गया है डेविड बेकर, डेमिस हासाबीस और जॉन एम जंपर को। अब जंप करने से पहले ये थोड़ा अपना रह गया है, शांति का नोबेल प्राइज 2024 क्यों दिया गया? परमाणु हथियारों से मुक्त विश्व के लिए उनके प्रयास हेतु कि परमाणु हथियारों से विश्व को कैसे मुक्त करना है, इसके प्रयास हेतु दिया गया है जापानी संगठन निहोन हिदानक्यो को नो, शांति का नोबेल। ठीक, अब अपन ने यहाँ पर दोबारा जंप किया, David Baker, Demis Hassabis, John M Jumper. Trick trick क्या रहेगी? बीकर में। अब केमिस्ट्री है, रसायन विज्ञान यदि आपने पढ़ी है तो बीकर वहाँ पर लैब में एक उपकरण रहता है, तो बीकर से हास्य गैस सूंघने से जंप लगाने लगे। अब जो साइंस बैकग्राउंड से नहीं है वो ये याद रखो, बकरा रसायन खाकर हंसता है एंड जंप करता है। तो यहाँ पर रसायन, रसायन यदि बकरा ने खा लिया तो बकरे रसायन खाएगा तो उसकी हँसी और जंप दोनों एक साथ यहाँ पर निकल पड़ेंगे। सवाल आए कि रसायन विज्ञान में नोबेल प्राइज 2024 किन्हें दिया गया है, तो ये जैसे ही आपको ऑप्शन देखेंगे ना, अच्छा बेकर बीकर आ रहा है तो कहीं ना कहीं रसायन का है। हासा भी हंसने की गैस, हास्य गैस भी केमिकल से जुड़ी है, और फिर सूंघने से, हास्य गैस सूंघने से जंप किया, बीकर में जो हास्य गैस थी उनको सूंघने से जंप किया, ये डायरेक्टली याद हो जाएगा। ये नहीं हो, हो जाए तो आप जंप करेगा कौन? बकरा करेगा। कब? जब यहाँ पर वो रसायन खा जाएगा, केमिकल खा जाएगा तो हंसेगा और जंप करेगा। ये इजीली आप याद रख पाएंगे। क्यों दिया गया है? तो डेविड बेकर को तो प्रोटीन डिजाइन में उनके नवाचार कार्य के लिए दिया गया है। जो डेविड बेकर है ना, उन्होंने प्रोटीन डिजाइन का काम किया है। बाकी दो जो डेमिस हासाबीस और जॉन एम जंपर है ना, उनको एआई आधारित प्रोटीन संरचना, तो यहाँ पर प्रोटीन डिजाइन के लिए डेविड बेकर और इसके अतिरिक्त यहाँ पर इन दोनों ने एआई बेस्ड प्रोटीन की संरचना की भविष्यवाणी की है, इन हेतु, इन हेतु, इस हेतु इन दोनों को दिया गया है। तो ये इजी। अगला देखते हैं, भौतिकी में नोबेल प्राइज 2024 फिजिक्स का आपको बता दिया है, जॉन जे हॉपफील्ड और जॉनफ्री ई हिंटन को दिया गया है। किस हेतु दिया गया है? तो मशीन लर्निंग में आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क के साथ उपयोग होने वाले मौलिक आविष्कारों और खोजों के लिए। मशीन लर्निंग में किस प्रकार आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क काम में आएगा। और अब इसकी ट्रिक बता दी है, फिजिकल अच्छा है तो फ्री हिट पर आप फील्ड में छक्का लगा देंगे। फिजिकल यानी फिजिक्स की बात हो रही है, और फिर आप फील्ड में क्या लगाएंगे? हिट, फ्री हिट, फ्री है ना, फ्री हिंटन, तो फ्री हिट पर आप फील्ड में छक्का लगा देंगे, तो ये इजी है।
अंतिम देख लो भाई, चिकित्सा या फिजियोलॉजी है, इसमें नोबेल प्राइज 2024 में किन्हें दिया गया है? तो ये दिया गया है विक्टर एम्ब्रोज गैरी रुकुन। अब चिकित्सा की बात आती है ना, जब मेडिकल की, चिकित्सा की, हॉस्पिटल की बात आती है ना, आपकी रूह कांप जाती है भाई, इतना यहाँ पर लोगों की पीड़ा रहती है। तो चिकित्सा की बात आती ही मैं कह देता हूँ ब्रो, चिकित्सा में रूह कांपती है ब्रो, अरे भाई चिकित्सा में तो रूह कांप उठती है। तो ब्रो यानी यहाँ पर एम्ब्रोज और रूकुन, रूह कांप जाती है, रू रूकुन यानी रूह कांपना, ठीक है, गैरी रूकुन, तो विक्टर एम्ब्रोज। तो जैसे ही सवाल आएगा चिकित्सा 2024 में नोबेल प्राइज किसे दिया गया, आप कहेंगे चिकित्सा है भाई, ब्रो को बोलेंगे रूह कांप रही है, ये जैसे ऑप्शन देखेंगे आप हिट कर देंगे करेक्ट आंसर। किस हेतु दिया गया है? माइक्रो आरएनए की खोज और जीन अभिव्यक्ति के पक्ष लिम्बित्रणीय नियमन में उनकी महत्वपूर्ण भूमिका के लिए। तो माइक्रो आरएनए की खोज और जीन अभिव्यक्ति के लिए यहाँ पर विक्टर एम्ब्रोज और गैरी रुंकुन को दिया गया है मेडिसिन 2024 का नोबेल प्राइज। तो ये छह आपके कंप्लीट हो गए। अब ट्रिक आपको अप्लाई करनी है एमसीक्यू के सवालों में। अब ट्रिक को आजमाइएगा एमसीक्यू के साथ। यहाँ पर कमेंट सेक्शन में बताना ये जो क्वेश्चन है क्या आपने ट्रिक से सारे करेक्ट कर दिए हैं? बिल्कुल आपके देखते ही हिट हो जाएगा। पहला सवाल, अर्थशास्त्र में 2024 का नोबेल प्राइज किसे दिया गया? अर्थशास्त्र फिजूल खर्चे आपके दिमाग में आ जानी चाहिए। खर्ची करेगा तो पुत्रों को यहाँ पर संदेश देगा बाप, फिजूल खर्ची से बचना है। पुत्र कौन? जॉनसन, रॉबिन्सन। बाकी मोगली एंड सन्स जो आपने कंपनी देखी है वो अर्थशास्त्र की है, विकल्प सी करेक्ट है। अगला सवाल है कि इन्हें मोगली, जॉनसन, रॉबिन्सन को क्यों मिला है अर्थशास्त्र में नोबेल प्राइज? कारण बताओ भाई क्यों मिला है? तो यहाँ पर ऑलरेडी आपको बता चुके हैं, संस्थानों के गठन और संपन्नता पर प्रभावों के अध्ययन के लिए दिया गया विकल्प एक करेक्ट है। फिलहाल सवाल नंबर दो की ओर, तीन की ओर, 2024 में साहित्य का नोबेल प्राइज किसे दिया गया? साहित्य में, साहित्य में बिल्कुल आपने करेक्ट आंसर किया है। साहित्य में तो आप किंग हो, हम किंग है सभी, हांगकांग को दिया गया है। सवाल है कि हांगकांग को साहित्य का नोबेल प्राइज किस प्रकार के लेखन के लिए मिला है? उनका लेखन है गहन काव्यात्मक गद्य के लिए दिया गया है, ठीक है। बाकी हानकांग की कुन कुछ यहाँ पर लेखनी किताबों के बारे में बताऊं तो the vegetarian, the white book, human acts और ग्रीक लेसन्स, ये इनकी पुस्तकें हैं। नेक्स्ट आपका 2024 में शांति का नोबेल प्राइज किस संगठन को दिया गया है? ये जैसे ही आपके सामने ऑप्शन आएंगे, शांति के लिए आप क्या करते हो? दान करते हो। हाँ, क्यों करते हैं? शांति के लिए, हिदान क्यों, ये जो निहोन हिदान क्यों संगठन है इसको मिला। सवाल आ गया कि इस संगठन को क्यों दिया गया शांति का नोबेल? क्योंकि परमाणु हथियारों के उन्मूलन के बारे में इनका प्रयास रहा है। विकल्प बी करेक्ट है। 2024 में रसायन विज्ञान का नोबेल प्राइज किसे दिया गया है? रसायन विज्ञान का नोबेल प्राइज किसे नहीं, किसके लिए दिया गया है, क्यों दिया गया है रसायन विज्ञान का? तो इनमें आप देखेंगे रसायन विज्ञान का जो दिया गया है, तीन वैज्ञानिक थे, प्रोटीन डिजाइन और एआई आधारित प्रोटीन संरचना की भविष्यवाणी के लिए दिया गया है। विकल्प सी करेक्ट है। और किसे दिया गया है रसायन विज्ञान का, किसे दिया गया है? तो केमिकल, आप रसायन में आपने क्या किया था, वहाँ पर जंप लगाया था ना, और बाकी यहाँ पर हास्य गैस थी, बीकर था, सब कुछ था, ये सभी विकल्प बी में करेक्ट है। बाकी बकरा भी क्या किया, रसायन पीकर हंसने लगा और जंप लगाने लगा। नेक्स्ट देखते हैं, 2024 का भौतिकी में नोबेल प्राइज किस खोज के लिए दिया गया? भौतिकी में क्यों दिया गया भाई, कारण बताओ। फिजिक्स का, तो फिजिक्स का यहाँ पर आप देखेंगे मशीन लर्निंग में आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क के लिए, विकल्प बी करेक्ट है। ठीक है, कृत्रिम तंत्रिका नेटवर्क के साथ मशीन लर्निंग को सक्षम करने वाली मूलभूत खोजों और आविष्कारों के लिए दिया गया। नेक्स्ट देखते हैं सवाल नंबर 10, 2024 में चिकित्सा या फिजियोलॉजी का नोबेल प्राइज किन्हें दिया गया? चिकित्सा का नोबेल प्राइज, अब चिकित्सा का नाम लेते ही आपकी क्या कांप उठती है ब्रो? रू कांप उठती है, विकल्प बी। तो आपकी रूह तो कांपती है, तो क्यों दिया गया चिकित्सा में 2024 का नोबेल प्राइज क्यों दिया गया, इनका कारण बताओ। वो कारण यहाँ पर है माइक्रो आरएनए की खोज और जीन अभिव्यक्ति के नियमन के लिए, विकल्प सी करेक्ट है। अगला सवाल, भौतिकी में 2024 का नोबेल प्राइज किन्हें मिला है? फिजिक्स का 2024 में, फिजिक्स में आपने क्या किया था? फिजिक्स यानी आपका फिजिकल अच्छा है ना, फ्री हिट पर आपने छक्का लगाया था भाई फील्ड में, कहाँ पर? फील्ड में फ्री हिट पर छक्का। शांति का नोबेल प्राइज 2024 में किस देश के संगठन को दिया गया? ये अच्छा सवाल है भाई, किस देश का संगठन है? आपने हिदानकियों को दिया गया ना, दान करने से शांति मिली है, वो संगठन है जापान का। किस देश का? जापान का। निहोन हिदानक्यो किस प्रयास के लिए नोबेल शांति पुरस्कार का प्राप्त करता है? तो ये ऑलरेडी आपको बता चुके हैं, परमाणु हथियारों का उपयोग कभी नहीं करना चाहिए इस गवाही के लिए। ठीक है, विकल्प ए। 2024 में साहित्य का नोबेल पुरस्कार किस देश के लेखक को दिया गया है? साहित्य का जो हान कांग को दिया गया है, साहित्य में किंग है, वो किस देश के हैं? तो दक्षिण कोरिया के वो किंग है। ठीक है, विकल्प बी करेक्ट है। तो ये पंद्रह क्वेश्चंस में से आई थिंक आपने मैक्सिमम सवाल करेक्ट किए, बाकी आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे कितने सही किए और जो किन्हें दिया गया है ये ट्रिक्स आपके दिमाग में फिट हो गई होगी। बाकी इसकी पीडीएफ मैं टेलीग्राम पर साझा कर दूंगा, जो न्यू कैंडिडेट है टेलीग्राम से नहीं जुड़े, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना है। और TTGK कूपन कोड से जो कैंडिडेट रह गए हैं Pass Pro ज्वाइन करने से, वहाँ से अप्लाई करेंगे तो आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा टेक्स्ट बुक Pass Pro पर। मिलते हैं नए वीडियो में, धन्यवाद।